लक्ष्मी का बचपन से एक सपना था कि वो फ़िल्मों और टीवी सीरियल में काम करे। मुंबई के मुलुंड इलाके में रहने वाली 28 साल की लक्ष्मी निवृत्त पंधे की कहानी बड़ी दिलचस्प है। बचपन में खुद के घर टीवी ना होने की वजह से वो पड़ोसियों के घर काम करती थी और उसके बदले में टीवी देखती थी। टीवी पर माधुरी दीक्षित और श्रीदेवी के गानों पर लक्ष्मी नाच उठती थी। बचपन का यही शौक अब लक्ष्मी का सपना बन गया। परिवार में दो बड़ी बहनें और एक बड़ा भाई है और लक्ष्मी सबसे छोटी है। बीमार बहन और मां की देखरेख लक्ष्मी ने ही संभाली हुई थी। पिता बचपन में ही गुजर गए थे। घर में मां का हाथ बटाने के लिए लक्ष्मी ने अपनी पढ़ाई छोड़ दी। आठवीं कक्षा के बाद लक्ष्मी दूसरों के घरों में काम करने लगी। एक्टिंग के शौक को ध्यान में रखकर लक्ष्मी ये जानती थी कि उन्हें घर की आजीविका भी जुटानी है, इसलिए वो एक्टिंग के साथ परिवार के पालन पोषण के लिए auto riksha भी चलाती हैं। लक्ष्मी की मातृभाषा मराठी है। लक्ष्मी ने कई मराठी सीरियल जैसे देवयानी, लक्ष्य, तू माझा संगती और मराठी फिल्म मुंबई पुणे मुंबई के अलावा zee 5 की वेब सीरीज स्वराज रक्षक में काम किया है। इसके अलावा लक्ष्मी हिंदी फिल्म मराठवाड़ा जैसे कई अन्य फिल्मों और सीरियल में भी काम किया है। लेकिन लक्ष्मी को पहचान तब मिली जब मशहूर अभिनेता boman irani ने अपने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया। उन्होंने लिखा कि लक्ष्मी मराठी सीरियल में अभिनय करती हैं और बाकी के समय ऑटो चलाकर अपने परिवार के पालन पोषण के लिए सशक्त भूमिका निभा रही हैं। इस बात पर लक्ष्मी बताती हैं कि वो पार्लर में भी काम कर चुकी हैं, लेकिन दूसरी जगह काम करने के चलते वो अपनी एक्टिंग पर फोकस नहीं कर पाती थी। लक्ष्मी ये भी बताती हैं कि ऑडिशन के लिए कई अलग-अलग स्टूडियो में जाना पड़ता था। लक्ष्मी कहती हैं कि मुझे पता है कि लीड रोल तो मुझे मिलने से रहा, इसलिए मैं side roll ही कर लेती हूँ। लक्ष्मी को मराठी के कई शोज में कभी प्रेग्नेंट वुमेन, कभी पागल, कभी किसान की बीवी, कभी काम वाली और ऐसे कई स्पेशल अपीयरेंसेस भी मिलते हैं। लेकिन लक्ष्मी ना उम्मीद नहीं है, वो इस तरह काम करके खुश हैं। लक्ष्मी को सीरियल में काम करने से पाँच या छः दिन बाद ही पैसे मिलते हैं, जिसके चलते कई बार परिवार वालों को खाली पेट रहना पड़ता है। इसलिए उन्होंने रिक्शा चलाने का फैसला किया था। लक्ष्मी मुस्कुराते हुए कहती हैं, रिक्शा चलाने से मेरा दो फायदा होता है। एक तो ये कि रोज़ की कमाई हो जाती है और दूसरा ये कि किसी भी जगह पहुंचने में आसानी हो जाती है। कई बार तो ऑडिशन के लिए जाते हुए वो रिक्शे में सवारी बिठा लेती हैं और उन्हें छोड़ते हुए ऑडिशन के लिए निकल जाती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि औरतों की ड्राइविंग खतरनाक होती है, औरतों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए।
लेकिन लक्ष्मी जैसी कई औरतों ने ये साबित कर दिया कि महिलाएं किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं हैं।